नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल gkexam में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थानी साहित्य। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको पता है इस टॉपिक से आपके दो क्वेश्चन पक्के आने वाले हैं, यानी दो नंबर के क्वेश्चन आपके पक्के रहेंगे। तो आप मैंने इसकी तीन पार्ट पूरे कर दिया और आज हमारा चौथा पार्ट है। तो मैं इसके जितने भी क्वेश्चन कराने वाला हूँ आप साथ में बने रहे फ्रेंड्स, क्योंकि आपको पता है इस टॉपिक से आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पक्का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो और मैंने आपके लिए लगभग इसके मैंने आपको बताया था तीन लगभग तीन सौ क्वेश्चन मैंने इसके तैयार किए हैं। तो मेरे हिसाब से इस टॉपिक से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आना चाहिए, यानी हमने जो तीन सौ क्वेश्चन तैयार किए उससे बाहर नहीं आना चाहिए। और इसमें हम टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा फ्रेंड्स, इससे पहले हमने साठ क्वेश्चन कर लिए। नेक्स्ट है सिक्सटी वन, डिफाइनिंग मोमेंट्स के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। सलमान रुश्दी, जसवंत सिंह, अमृता प्रीतम या फिर राजेंद्र शेखर। वेरी इंपॉर्टेंट, फिर राजस्थान साहित्य से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताएं डिफाइनिंग मोमेंट के लेखक कौन है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, राजेंद्र शेखर, ठीक है। तो डी ऑप्शन अपना इसमें करेक्ट रहेगा, सिक्सटी वन में डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है बरसारा बिगोड़ा डूंगर लांगिया के रचयिता कौन है? हमीदुल्ला, श्रीलाल नथमल जोशी, नारायण जी भाटी या फिर Mani Madhukar. Very important question friends, मेरे हिसाब से जो मैंने दोनों क्वेश्चन कराए हैं वो लगभग स्टूडेंट पहली बार पढ़ रहे हैं, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं। तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि कौन पढ़ रहा है। तो जी हाँ बिल्कुल सही दोस्तों, आपका नारायण सिंह भाटी, सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है आपका, बिल्कुल सही। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री, आठवीं शताब्दी के कुवलयमाला नामक ग्रंथ में भारत की अठारह देशी भाषाओं में मारवाड़ की भाषा किस नाम से व्यक्त की गई है? राजस्थानी, ढूंढाड़ी, मरुवाणी या फिर मेवाड़ी। सिक्सटी थ्री वेरी इंपॉर्टेंट, तो जी हाँ मरुवाणी के नाम से, ठीक है। सी ऑप्शन अपना इसमें करेक्ट है, यानी सिक्सटी थ्री में सी ऑप्शन अपना राइट रहेगा। नेक्स्ट है, किसने राजरूपक की भूमिका में डिंगल को राजस्थानी भाषा कहा है, ये आपको बताना है, वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। चार ऑप्शन है, पंडित रामकरण आसोप, कृपाराम, कृपाराम चंद्र शिविरकाली या फिर बिहारी। Sixty four friends very important, जल्दी से बताएं, बिल्कुल सही, पंडित रामकरण आसोपा, ए ऑप्शन दोस्तों, ए ऑप्शन अपना इसमें राइट है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव, संगीत रत्नाकर के रचयिता है, संगीत रत्नाकर के रचयिता कौन है? सारंगदेव, महाराणा कुंभा, हेमरतन या फिर कोई नहीं। कौन है दोस्तों? सारंगदेव, ठीक है। संगीत रत्नाकर के रचयिता कौन है? सारंगदेव। अगर कोई कंफ्यूज हो तो कमेंट करके आप जरूर बताना दोस्तों। नेक्स्ट है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, डॉक्टर एल पी टेस्टोरी का जन्म कहाँ हुआ था? डॉक्टर एल पी टेस्टोरी का जन्म कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में, जर्मनी, भारत या फिर इटली में। सिक्सटी सिक्स तो कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? इटली में हुआ था। डी ऑप्शन अपना इसमें राइट है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी सेवन, खुमान रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? दलपत विनय, सारंगधर, नरपत नालय या फिर सुजासी सु, सुसाजी। सिक्सटी सेवन तो किसने फ्रेंड्स? दलपत विजय ने। खुमान रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की? Dalpat Vijay. A option, A option अपना इसमें राइट है। सिक्सटी एट, निम्न में से कौन राजस्थान के आधुनिक साहित्यकार नहीं है? कौन राजस्थान के आधुनिक साहित्यकार नहीं है? रंगे राघव, विजयदान देथा, चंद्रवरदाई, नारायण सिंह भाटी। राजस्थानी साहित्यकार कौन नहीं? वेरी इंपॉर्टेंट, कौन है फ्रेंड्स? चंद्रवरदाई, ठीक है, सी ऑप्शन, ये राजस्थान के साहित्यकार नहीं है, सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, संगीत में राग शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम मतंग की किस कृति में किया मिलता है? चंदायन, बृहदेशी, ऋषिकाष्टकम, रसराज। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन दोस्तों, बृहदेशी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बी ऑप्शन 69 में अपना बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट है 70, बांधनी के कागज की लिपि से संबंधित है। बांधनी के कागज की लिपि से संबंधित है कौन सा है? 70 नंबर वेरी इंपॉर्टेंट। जी हाँ दोस्तों, अंकात्मक सांकेतिक लिपि, अंकात्मक सांकेतिक लिपि, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट अपना, राजस्थान में 18वीं शताब्दी में सती प्रथा एवं पर्दा प्रथा का प्रचलन था, इस तथ्य की जानकारी किस साहित्यिक ग्रंथ से मिलती है? ये आपको बताना, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। सौभाग्य महाकाव्य, पद्मिनी चरित्र चौपाई, नैणसी ख्यात या फिर रासो सौभाग्य महाकाव्य। फ्रेंड्स कौन सा रहेगा वो आपको बताना। 71 वेरी इंपॉर्टेंट, जी हाँ बिल्कुल सही, रासो सौभाग्य महाकाव्य से मिलती है दोस्तों। डी ऑप्शन अपना इसमें राइट है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, आप देख सकते हैं एग्जाम की दृष्टि से इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। किस प्रतिहार शासक के दरबार में प्रसिद्ध कवि राजशेखर थे? महिपाल, वत्सराज, नागभट द्वितीय या फिर इनमें से कोई नहीं। 72 दोस्तों जल्दी से बताएं कौन थे जो महिपाल। ए ऑप्शन है, ए ऑप्शन दोस्तों इसमें राइट रहेगा। 72 में ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। राजस्थानी शब्दकोश के लेखक पद्मश्री सीताराम लालस कहाँ के निवासी है, ये आपको बताना है। जोधपुर, जयपुर, जैसलमेर या फिर कोटा के। कहाँ के है फ्रेंड्स, कहाँ के निवासी है ये? जोधपुर के हैं। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन दोस्तों अपना इसमें राइट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 73 में ए ऑप्शन राइट है। 74, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान में लिखा गया प्रथम उपन्यास कौन सा है? कनक सुंदर, अभयपटकी, केसर विलास या फिर कल्पसूत्रका। वेरी इंपॉर्टेंट, ये कल्पसूत्रका नहीं है दोस्तों, ये थोड़ा मिसप्रिंट है, आपको याद रखना। कल्प सूत्र है ये, नहीं कि ये क्या है, कल्प सूत्र है ये आपको, ठीक है, इसमें ध्यान रखना आपको। तो जल्दी से इसका सही आंसर क्या रहेगा? प्रथम उपन्यास कौन सा है जो राजस्थान में लिखा गया है स्वतंत्रता के पश्चात? कौन सा है दोस्तों? आभ्य पटकी। कौन सा रहेगा दोस्तों? आभ्य पटकी, यानी बी ऑप्शन दोस्तों कौन सा रहेगा? बी ऑप्शन पर इसमें राइट है, बिल्कुल सही आप लोगों का, आपका भी बिल्कुल सही है साथ में, ठीक है। चलिए 75 कर लेते हैं दोस्तों।
राजस्थानी भाषा का मध्यकालीन कथा साहित्य सामान्यतः किस रूप में मिलता है? वात के रूप में, ख्यातों के रूप में, रासों के रूप में या फिर दवावेद के रूप में? 75 फ्रेंड्स, तो बिल्कुल सही वात के रूप में। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन दोस्तों आपका इसमें बिल्कुल सही रहो। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आपके एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, न कि बिल्कुल इजी। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर आप हमारा पेपर का लेवल कैसा रहेगा, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं पेपर का पेपर का लेवल तो आपका बढ़िया रहेगा, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे जो बहुत सारे जो आपने कभी देखी भी नहीं है, तो समझ लीजिए आपका ईजी रहेगा या हार्ड रहेगा। ऐसा नहीं है कि ऐसे ही पूछ ले कि राजस्थान की राजधानी कौन सी है, ये बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट। इस टाइप के क्वेश्चन आपके फ्रेंड्स से बिल्कुल भी देखने को आपको नहीं मिलेंगे। फ्रेंड्स इस प्रकार के बड़े बड़े क्वेश्चन देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो स्टूडेंट पहली बार विजिट कर रहे हैं वो जरूर सब्सक्राइब करें और सामने के बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन भी क्लिक करना दोस्तों, जिससे इस प्रकार की वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों वीडियो अच्छा लगी तो आप लाइक करना, शेयर करना, ठीक है। बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, आपके Whatsapp ग्रुप बना लीजिए आप, जिसमें आप कि जितने भी स्टूडेंट्स जुड़ सके वो भी बढ़िया है और सभी के पास ये पहुंच सके। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और आपको पता है तैयारी आपको ही करनी है, ठीक है। नेक्स्ट है, राजस्थानी साहित्य की किस विद्या में उर्दू फारसी शब्दावली का प्रयोग बहुतायत में किया गया है? मरसिया, दवावेत, रासो या फिर ख्यात में? 76 दोस्तों, तो कौन सा रहेगा दोस्तों? दवावेत में, ठीक है। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन पर इसमें राइट है, 76 में बी ऑप्शन राइट है। राव जैतसी छंद किस भाषा में लिखी गई हुई है? राव जैतसी छंद किस भाषा में लिखी हुई है? डिंगल, पिंगल दोनों में या फिर कोई नहीं? तो दोस्तों बिल्कुल सही आपका डिंगल में। राव जैतसी छंद किस भाषा में लिखी गई है? डिंगल में। ए ऑप्शन अपना इसमें करेक्ट है। 77 में ए ऑप्शन राइट है। 78 राग कल्पद्रुम के रचयिता है। राग कल्पद्रुम के रचयिता कौन है? 78 दोस्तों बहुत बढ़िया, अंबिका दत्त, मदन गोपाल, कृष्णानंद व्यास या फिर गुलाब कोठारी। 78 दोस्तों कौन रहेगा? जल्दी से बताएं इसका C answer is very important. 78 Krishnanand Vyas दोस्तों, सी ऑप्शन अपना इसमें राइट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए 79 कर लेते हैं। प्रसिद्ध डिंगल कोश हमीर नाममाला किस कवि की प्रसिद्ध रचना है, ये आप बताएं। हमीरदान रत्नु, वीरभान रत्नु, कवि बृंद या फिर मोहनत नैन्सी। 79 फ्रेंड्स तो कौन रहेगा? हमीरदान रत्नु। ए ऑप्शन दोस्तों मैं इसमें राइट है। और फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि इसमें से इतने हमने जो 25 क्वेश्चन डिस्कस करे हैं उसमें आपके कितने क्वेश्चन आप पहली बार पढ़ रहे हैं। ये नहीं पूछ रहा फ्रेंड्स कि कितने सही हैं, पहली बार पढ़ रहे हैं फ्रेंड्स, वो आप मुझे कमेंट करके आप जरूर बताना। और लाइव क्लास में नहीं दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, आपको पता है, वैसे भी आप समझदार है, खूब समझदार है, बताने की आप, आपको आवश्यकता भी नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, कवि बिहारी द्वारा रचित बिहारी सतसई में कितने दोहे संग्रहित है वो आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या रहेगा। 80 नंबर, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। कवि वर बिहारी द्वारा रचित बिहारी सतसई में कितने दोहे संग्रहित है? 80 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, तो कितने हैं फ्रेंड्स? 713। सी ऑप्शन दोस्तों, सी ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही रहेगा, वो आपको ठीक है दोस्तों, चलिए पिछले वाला क्वेश्चन दोस्तों थोड़ा रह गया, गलती से रह गया। प्रसिद्ध डिंगल कोश हमीर नाममाला किस कवि की प्रसिद्ध रचना है? ये मैंने आपको बता दिया दोस्तों, फिर भी एक क्वेश्चन था तो दोस्तों मिसप्रिंट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। दोबारा दोबारा पढ़ लेते हैं। हमीरदान डिंगल कोश हमीर नाम माला की किस कवि की प्रसिद्ध रचना है फ्रेंड्स? हमीरदान रत्नों की मैंने बता दिया आपको। तो 79 में अपना ए ऑप्शन दोस्तों, 79 में ए ऑप्शन अपना इसमें राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं अपना। भील स्त्रियों द्वारा पहने जाने वाला अंतवस्त्र कहलाता है। भील स्त्रियों द्वारा पहना जा, पहने जाने वाला अंतवस्त्र कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों? अंगरखी, फालू, परिजनी या फिर सिंदूरी, क्या कहलाता है? वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कमेंट करके आप जल्दी से बता सकते हैं इसका सही आंसर क्या रहेगा। बिल्कुल सही दोस्तों, अंगरखी, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन दोस्तों अपना इसमें राइट है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राजस्थानी लोकगीत है? केवड़ो कामन, कोयलड़ी, खटमल या फिर सभी। कौन सा राजस्थान लोकगीत है दोस्तों? आपको सभी को पता होना चाहिए, केवड़ो कामन, कोयलड़ी या खटमल, तीनों ये राजस्थानी लोकगीत है, यानी डी ऑप्शन दोस्तों अपना इसमें राइट है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं। शीतला देवी को भेंट धरने के लिए एक दिन पहले बना हुआ बासी भोजन क्या कहलाता है? वो आपको बताना है। शीतला देवी को भेंट धरने के लिए एक दिन पहले बासी बना हुआ भोजन क्या कहलाता है दोस्तों? बिल्कुल सही दोस्तों, ठाड़ो या बासेड़ो कहलाता है। बी ऑप्शन दोस्तों, बी ऑप्शन राइट है अपना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। विवाह की रस्म जो विवाह मंडप में कन्या के भाई या मामा द्वारा वर के सामने सखा सरवा घुमाकर अदा की जाती है, क्या कहलाती है? ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट। क्या है दोस्तों? सरवा घुमाकर अदा की जाती है, वो आपको बताना है क्या कहलाती है। सुसी, सेंटीगार्ड, सेड या फिर सेवर। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही आपका सेवर। ठीक है, डी ऑप्शन अपना इसमें राइट है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के टॉप 25 क्वेश्चन। ये भी बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए और ये भी बताना कि आप कि, कितने क्वेश्चन पहली बार पढ़ रहे हैं दोस्तों। अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आपको चाहिए तो दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। ठीक है, चलिए कल वाले क्वेश्चन की बात करना है। कल वाला क्वेश्चन था, वर्मान का सूर्य मंदिर किस जिले में स्थित है? लगभग स्टूडेंट्स का सही था, जिन्होंने कल नहीं बताया वो आज बता सकते हैं। वर्मान का सूर्य मंदिर किस जिले में स्थित है? जल्दी से बताएं दोस्तों, किस जिले में? सिरोही में। बिल्कुल सही आप लोगों का ए ऑप्शन दोस्तों, ए ऑप्शन अपना इसमें बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए आज के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। राजस्थान के किस प्रदेश को बांगड़ के नाम से जाना जाता है? राजस्थान के किस प्रदेश को बांगड़ के नाम से जाना जाता है? जयपुर दौसा, अजमेर टोंक, भीलवाड़ा बूंदी या फिर डूंगरपुर बांसवाड़ा। चार ऑप्शन आपके सामने है, कमेंट करके आप जरूर बताएं दोस्तों। इस प्रकार के क्वेश्चन चाहिए फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट करके आप जरूर बताएं फ्रेंड्स। इस टाइप की वीडियो मैं लाता रहा हूं आपको। आपको बस एक काम करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है दोस्तों, जिससे ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास पहुँच के वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों इसे लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आप लाइक कर देते हैं तो मोटिवेट हो जाते हैं और हम आपके लिए बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लाने की कोशिश करते हैं। ऐसा भी नहीं है कि दोस्तों अगर आप लाइक नहीं करते हो तो हम आपके लिए बढ़िया क्वेश्चन लाने की कोशिश नहीं करते हैं। जी नहीं दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स चाहे कैसे भी हो सक्सेस होना चाहिए। एक टीचर अपने स्टूडेंट्स के बारे में कभी भी बुरा नहीं सोच सकता, कभी भी गलत नहीं सोच सकता, और वो ये कभी नहीं चाहता कि उसका स्टूडेंट्स फेल हो जाए। वो ही चाहता है कि उसका स्टूडेंट्स बहुत आगे निकले, मतलब कोई भी उस चीज़ हो, कोई भी पढ़ाई उसमें सक्सेस हो। तो ये नहीं है कि आप लाइक नहीं करोगे तो मैं आपके लिए बढ़िया क्वेश्चन नहीं लाऊंगा, नहीं दोस्तों, आप देख लीजिए, जरूर थोड़ी है कि आप रोजाना 500 स्टूडेंट देखते हो, 400 देखते हो तो वो सभी लाइक करते हैं और मैं आपके लिए बढ़िया क्वेश्चन नहीं लाता। फ्रेंड्स मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ जितने बढ़िया क्वेश्चन हो सके आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिले, और मैं आपके लिए जब तक आपके एग्जाम कंप्लीट नहीं होंगे फ्रेंड्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा, ठीक है। बस आपका सपोर्ट चाहिए फ्रेंड्स। अगर ज़्यादा से ज़्यादा आपके स्टूडेंट्स को शेयर करें तो मैं फ्रेंड्स आपके लिए वीडियो का टाइम भी आपके लिए बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो। लाइक करना, शेयर करना फ्रेंड्स। कोई कब डाउट हो, कोई भी डाउट हो फ्रेंड्स किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट करके दोस्तों जरूर बताना फ्रेंड्स। अगर आप कमेंट करके बता दें मुझे अच्छा लगता है, कम हमारी कमी का पता चलता है और हम नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स उसका सॉल्यूशन आपको जरूर मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।